दोस्तों माइक्रोसॉफ्ट EXCEL के इस सीरीज में आप सबका स्वागत है, जहां पर आज का हमारा टॉपिक है sort and filter. Sort and filter एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है और एक बहुत ही इजी टॉपिक है। इसका सबसे बड़ा फायदा ये है कि अगर आपके पास एक बड़ा डेटा, एक लार्ज नंबर ऑफ डेटा है और आप उसे आसान तरीके से एनालाइज करना चाहते हैं तो आप ये काम इसकी मदद से बड़ी ही आसानी से कर सकते हैं। तो मेरा नाम है राहुल और शुरू करते हैं आज का टॉपिक। तो हम आ गए हैं अपनी कंप्यूटर स्क्रीन पे और यहाँ पे आप नोटिस कर पा रहे होंगे कि मेरे पास एक डेटा है और यहाँ पर नॉर्मली मैंने क्या किया हुआ है कि मैंने कुछ एम्प्लॉय के नाम लिखे हुए हैं, वो किस डिपार्टमेंट में वर्क करते हैं वो लिखा हुआ है, साथ ही उन्होंने क्या क्या प्रोडक्ट में क्या क्या सेल किया है वो चीज मैंने यहाँ पे किया हुआ है, राइट। अब इतना करने के बाद हम इसमें अप्लाई करने वाले हैं filter. हम क्या अप्लाई करने वाले हैं इसमें? filter. तो नॉर्मली क्या है कि आपका जो डेटा है, आप इस डेटा को कर लो सेलेक्ट, ठीक है। सीरियल नंबर को हम सेलेक्ट नहीं कर रहे हैं, हम एम्प्लॉय नेम, डिपार्टमेंट, प्रोडक्ट और सेल को सेलेक्ट कर रहे हैं। अभी सेलेक्ट करने के बाद जब आप होम टैब पे जाते हैं और आपको यहाँ ऑप्शन मिलता है sort & filter, आप इस पर क्लिक करेंगे तो आपको मिलेगा sort A to Z, sort Z to A और यहाँ पे आपको मिल जाएगा filter का ऑप्शन। तो बेसिकली ये जो सॉर्ट ए टू जेड है या जेड टू ए है वो हम filter के थ्रू भी अप्लाई कर सकते हैं। तो सीधा सीधा हम इसी को अप्लाई करते हैं और इसी में सॉर्ट ए टू जेड का यूज और जेड टू ए का यूज समझते हैं। तो मैंने किया इसे क्लिक। अब इसे क्लिक करने के बाद आप नोटिस कर पा रहे होंगे कि जो आपका डेटा है वहां पर हर एक के राइट कॉर्नर में आपको एक सिंबल नजर आ रहा है डाउन एरो का। ये है filter का ऑप्शन या फिर कह सकते हैं filter का सिंबल। अब जब आप इस पे क्लिक करोगे तो जैसा मैंने कहा था सॉर्ट ए टू जेड या जेड टू ए आपको यहाँ मिल जाएगा। अब देखो यहाँ पे क्या है कि आपका जो नेम सीरीज है, कहने का मतलब जैसे आपके कॉन्टेक्ट्स होते हैं उसमें क्या होता है, पहले ए नाम वाले कॉन्टेक्ट्स आते हैं, फिर बी, फिर सी, फिर डी, तो वो क्या हुआ ए टू जेड पैरामीटर में। तो यहीं पे हम क्या करेंगे, हम एम्प्लॉय नेम में गए और हमने क्या सॉर्ट ए टू जेड, तो क्या होगा कि ये जो ए है वो सबसे ऊपर आ जाएगा, फिर उसके बाद वाला लेटर, फिर उसके बाद वाला। तो हम यहाँ पे जाते हैं और ए टू जेड पे क्लिक किया तो आप देखिए यहाँ पे क्या हुआ कि पहले अमन का डेटा आ गया, फिर हर्ष, फिर महेश, फिर बाकी सबका। अब इसका फायदा क्या है, फायदा ये है कि अमन से कनेक्टेड है ग्रोसरी, कनेक्टेड है राइस, कनेक्टेड है उसकी सेल। तो जैसे मैंने अमन को सॉर्ट ए टू जेड किया, उससे रिलेटेड जो भी डेटा था वो ऑटोमेटिकली उसके बिहाफ पर अपडेट हो गया। एग्जाम्पल के लिए अभी आप नोटिस करो ऊपर यहाँ ग्रोसरी राइस सिक्सटी थाउजेंड की सेल है, मैं इसको कर रहा हूँ जेड टू ए, मतलब पहले जो है सबसे लास्ट वाला लेटर, फिर उससे पहले, फिर उससे पहले। तो हमने किया जेड टू ए, तो देखो सुरेश आ गया, ऊपर का मेन्यू ऑटोमेटिकली यहाँ पे चेंज हो गया। और यहाँ पे आपको एक सिंबल नजर आ रहा होगा, आप नोटिस करेंगे कि यहाँ पे जो एरोज हैं उनके मुकाबले यहाँ के एरो पे आपको अलग सिंबल नजर आ रहा है। ये शो कर रहा है कि अभी फिल्टरेशन हमने किस पे अप्लाई कर रखा है, इस पर। तो आप यहाँ पे जाओ, नॉर्मल करना है नॉर्मल कर दो, ये नॉर्मल हो जाएगा।
इसके बाद ये तो हुआ कि आप इसको असेंडिंग टू डिसेंडिंग या डिसेंडिंग टू असेंडिंग कर सकते हैं। इसके अदर में इसका बहुत बड़ा फायदा होता है। देखो अभी यहाँ पे सिंपली क्या है कि सिर्फ 12 लोग का डेटा है मेरे पास, या फिर हम ये बोल सकते हैं कि सिर्फ 12 रोज का डेटा है। लेकिन हो सकता है जब आप कंपनी में जॉब करते हो तो 500 डेटा हो आपके पास, 500 रोज का डेटा हो या उससे भी बड़ा डेटा हो, उस टाइम पे आप मैनेज कैसे करोगे? तो उस टाइम पे ये आपके काफी ज्यादा काम आ सकता है। अब देखो यहाँ पे सीन क्या है कि आप डिपार्टमेंट देखो तो यहाँ पे ग्रोसरी का भी डिपार्टमेंट है, गारमेंट का भी है, इलेक्ट्रॉनिक का भी है। मुझे सिर्फ और सिर्फ ये देखना है ग्रोसरी डिपार्टमेंट की सेल कौन कौन सी है। आपको इस वाले ऑप्शन पे जाना है और नीचे जाना है सेलेक्ट ऑल पे। आपको इस पे एक बार सिंगल क्लिक करना है। देखो सारा का सारा हट गया और आपको सिर्फ क्लिक करना है ग्रोसरी पे, क्योंकि हमें ग्रोसरी की सेल देखनी है, गारमेंट की देखनी है गारमेंट, इलेक्ट्रॉनिक की देखनी है इलेक्ट्रॉनिक। तो जिसकी देखनी है सिर्फ वो सेलेक्ट होना चाहिए, बाकी सब अनसेलेक्ट होना चाहिए। और आपको करना है ओके। अब आप नोटिस करेंगे कि जितना भी डेटा था हमारे पास वो यहाँ से वैनिश हो गया, गायब हो गया है और आपको सिर्फ और सिर्फ यहाँ ग्रोसरी का डेटा नजर आ रहा है, जैसा आप देख पा रहे हैं। इसी फिल्ट्रेशन में जाते हैं, फिर मैं सेलेक्ट ऑल, सेलेक्ट ऑल पे दोबारा क्लिक करता हूँ, सब अनसेलेक्ट हो गए और मैंने किया इलेक्ट्रॉनिक। तो अब मेरे सामने सिर्फ और सिर्फ क्या आएगा, इलेक्ट्रॉनिक्स का डेटा आएगा। इसके बाद यहीं पे बात करते हैं, हम यहाँ पे फिल्ट्रेशन हटा रहे हैं, सेलेक्ट ऑल करते हैं और कर देते हैं ओके। अब आप नोटिस करो कि यहाँ पे हम जाते हैं प्रोडक्ट में, तो हमारे पास प्रोडक्ट कई सारे हैं। आपको नीचे मेन्यू नजर आ रहा होगा, AC, computer, cooler, fridge, oil etcetera, बहुत सारे हैं। तो आपको किसी भी पार्टिकुलर, किसी भी पार्टिकुलर प्रोडक्ट का सेल देखना है या फिर हमें ये देखना है किसी भी पार्टिकुलर प्रोडक्ट के डेटास मुझे यहाँ पे मेन्यू में चाहिए, तो आपको क्या करना है, सेलेक्ट ऑल पे दोबारा क्लिक कर दीजिए, सब अनसेलेक्ट हो जाएंगे और फिर आपको आना है ऑयल वाले ऑप्शन पे, क्लिक किया और हमने किया ओके। आप देखिए सारा डेटा यहाँ से गायब है और सिर्फ और सिर्फ आपके पास ऑयल वाला डेटा यहाँ पे आ गया कि सर ऑयल की जो सेल्स है हर्ष ने की है, सुरेश ने की है इस डिपार्टमेंट से, और ये इनकी सेल्स है। तो होगा क्या कि मान लो अगर आपके पास एक बड़ा डेटा है, कहने का मतलब 200 या 400 इतना बड़ा डेटा है, 200 रोज का डेटा है, तो अगर आपके पास सुपरवाइजर आता है किसी भी पार्टिकुलर डेटा की सेल्स आपसे मांग रहा है या फिर उसकी डिटेल्स मांग रहा है, तो आप बड़े ही सिंपल तरीके से वहां पे sort & filter लगाते हैं और उस sort & filter की मदद से आप डेटा को बड़े ही आसानी से एनालाइज करके अपने सुपरवाइजर को या फिर सीनियर को उनके क्वेश्चन का रिप्लाई दे सकते हैं। तो यह आपके काम को काफी ज्यादा आसान बना देता है। कहने को बहुत ईजी ऑप्शन है, जैसे कि आपने देखा कि सिर्फ समझने का इसमें जो एक रोल है वो है। यहाँ पे हम जाते हैं और हमने कर दिया सेलेक्ट ऑल ओके किया। तो आप नोटिस करेंगे कि इसमें जो ऑप्शन है वो है बहुत सिंपल, एक असेंडिंग है, एक डिसेंडिंग है और एक सेलेक्ट ऑल है। लेकिन अगर आप इसका यूज देखेंगे तो यूज ये बहुत बड़ा रोल प्ले करता है कि आपके इतने लंबे डेटा को ये बहुत ही छोटे वे में आपको रिप्रेजेंट कर देता है, तो आपका काम काफी आसान बना देता है। सो ये था sort & filter, बहुत ही इजी ऑप्शन है। आई होप कि आपके काम आएगा। आशा करता हूँ दोस्तों वीडियो आपको अच्छी लगी हो, अच्छी लगी हो तो लाइक कर देना, शेयर कर देना और हाँ एक कमेंट करके अपना फीडबैक जरूर देना। Thank you.